हेलो एब्रीवन लास्ट क्लास में हमने आयूनिक कंपाउंड, कोवालन कंपाउंड और कोडिनेशन कंपाउंड के बारे में स्टडी किया था आज हम लोग सीखने वाले हैं किसी भी मॉलेकिल का लेविस इस्ट्रॉक्चर कैसे ड्रॉ करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि यह लोइस इस्ट्रॉक्चर होता क्या है जिसे मान दिजिए कि आपके पास वाटर है एजटुओ मॉलेकिल है याप पर दूटॉटु मॉलेकिल है अगर मैं ह्ट्वफ्च टूओ का लोइस इस्ट्रॉक्चर ड्रॉक करूँ तो यह कुछ ऐसा दिखता है ऑक्सिजन, सिंगल बोन हैट्रोजन, सिंगल बोन हैट्रोजन और इसके पास तूडों पेर होता है Similarly, अगर मैं CO2 का Lewis structure draw करूँ तो यह होता है carbon, double bond oxygen, double bond oxygen and oxygen के पास two lone pair, इस oxygen के पास भी two lone pair होता है तो यह तो मैंने से Lewis structure draw कर लिया अब आपको doubt आ रहा होगा कि यह structure draw कैसे करना होता है अब हम लोग कैसे draw कर सकते हैं तो आज के topic में हम यही सीखने वाले हैं clear है, उसलिए heading कीजिए Lewis structure और आप चाहें तो एक दो example लिख सकते हैं और next आते है method for drawing Lewis structure उसलिए हम कुछ method देखने वाले हैं जिसके help से आप Lewis structure बहुत easily draw कर सकते हैं alright, मैं कुछ four terms find करूँगा, क्या बोला मैंने four terms find करूँगा basically n1 कुछ भी बोल सकते हैं, मैं इसको n1 बोल रहा हूँ फिर मैं n2 find करूँगा, फिर n3 find करूँगा, फिर n4 find करूँगा अब n1, n2, n3, n4 की जगा पे आप अच्छे, x, y, z, w भी बोल पर पे हैं, no problem alright, तो इसलिए, तो first step होगा आपका, आप n1 find करें ठीक, तो step 1 is find n1, अब doubt आएगा, n1 है क्या, तो मैं आपको बता दूँगा n1 is total number of, या फिर फिर इसलिए लिए, n1 is number of valence electron on total atom molecule में जितने भी atoms है, सारे atoms पे आप number of valence electron count करें, उनको add कर दें, आपको मिल दाएगा n1, ये तो कैसे लो neutral के लिए, लेकिन अगर कहीं पे negative charge है, तो negative charge, आप चितना भी negative charge है, उसको आप add कर दें, तो अगर negative है, तो plus, negative charge, और फिर negative charge है, तो आप add करेंगे, जितना भी negative charge है, इनकी से लिए positive charge है, तो आप minus positive charge करेंगे, यहां से आप, मैं इस number को n1 बोल रहा हूँ, अब यह है कैसे लिए समझने का try करता है, इसे माल लीजे कि मैं एक्जांपल ले लिया, h2o, अगर मैं इसके लिए n1 का value find करूँ, तो n1 कितना होगा, 1 hydrogen में 1 valence electron, 2 hydrogen में 2 valence electron, और oxygen के पास कितने valence electron है, आपको पदा है, 6 valence electron होते हैं, तो 6 plus 2, कितना हो जाएगा, 2 plus 6 will be 8, h2o के लिए n1 का value 8 हो जाएगा, similarly, अगर मैं आप से बुलूँ कि मैं पास CO2 molecular, CO2 में n1 का value क्या होगा, CO2 में 1 carbon है, 1 carbon में 4 valence electron, 1 oxygen में 6 valence electron, 2 oxygen में 12 हो जाएगे, तो 6 to 12 में कितना हो जाएगा, n1 का value, 16 हो जाएगा, clear है, तो यह एसे मैं कुछ और example ले लेता हूँ, लेट से केटायन ले लेता हूँ, आपको समझ में आएगा, लेट से NH4 plus ले लेता हूँ याज, अब NH4 plus में देखेंगे, यहाँ पे plus charge देख रहा है, तो आपको क्या करना है, 1 nitrogen है, 1 nitrogen में 5 valence electron, 4 hydrogen है, 1 hydrogen में 1 valence electron, 4 hydrogen में 4, 5 plus 4, 9 हो गया, positive charge है, positive charge को क्या करते हैं, subtract करते हैं, 1 positive charge है, आपको क्या करना पड़ेगा, 5 plus 4 minus 1, मिल्स कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा, N1 का value, I hope इतना clear है, तो लिए मैं एक और example ले दो, आपको और clear हो जाएगा, CO3 2 minus, अगर मैं इसके लिए N1 का value find करूँ, 1 carbon है, carbon के पास 4 valence electron, तो 4, 1 oxygen के पास 6, 3 oxygen के पास 18, 2 negative charge है, तो negative charge को क्या करते है, add करते है, तो आप यहापे लिख सकते हो या, plus 2, मिन्स कितना हो जाए गए, 24, तो यहाँ से आप किसी भी molecule का, या कोई भी NIN हो, कोई भी Ketion हो, आप कबकी लिए N1 का value find कर सकते हैं, N1 आपको याद होताना चाहिए, N1 is total number of valence electron, plus negative charge, minus positive charge, याद हो गया, अब N1 find करने के बाद, second thing is, find N2, अब doubt आएगा कि N2 क्या है, तो चलिए मैं आपको बता दू कि N2 is, N2 जास मैंने क्या arbitrary number लिया, N2 है क्या, तो 2 into 2 into number of hydrogen atom, जितनी भी hydrogen atom है, उनको 2 से multiply करें, plus 8 into other atom, अगर कोई other atom है, तो 8 into number of other atom लिए तो आपको confusion नहीं होगा, number of other atom, तो N2 is 2 into number of hydrogen atom, plus 8 into number of other atom, other atom means hydrogen को सोड़े, अब तो नहीं समझते है N2 का मतलब क्या है, जैसे यहाँ पर, अगर मैं N2 फाइंड करने का try गरू, तो यहाँ पर N2 क्या होगा, 2 hydrogen atom है, तो N2 will be 2 into 2, plus 1 hydrogen को सोड़ के atom है, 8 plus 8 into 1, कितना हो जाएगा, 2 to the 4, 4 plus 8 कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा, clear है, CO2 में देखा जाए, तो CO2 में hydrogen atom है ही नहीं, अगर hydrogen atom नहीं है, it means यहाँ पर 2 into 0, उसकी बात ही नहीं करना, यह तो number 0 हो जाएगा, plus 8 into number of other atom, hydrogen को सोड़ के हैं, यहाँ पर 3 atom है, 1 carbon, 2 oxygen, 3 atom, 8 into 3, कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 24, clear है, फिर यहाँ पर देखा जाए, 1 nitrogen है, 1 nitrogen means, 8 into 1 plus, 4 hydrogen है, 4 into 2, कितना हो जाएगा, 8 plus 8, 16 हो जाएगा, अब बात करते हैं, CO3 2 minus, CO3 2 minus में पर शिर्फ other atoms ही मुझे देख रहा है, hydrogen देखे नहीं रहा है, total 4 atoms है, 8 into 4 कर जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 32, तो मुझे लग रहा है, N1 और N2, किसी भी molecule के लिए, find कर सकते हैं, अब next अपना हैगा, N1, N2 find करने के बाद, 3rd step will be, find, N3, अब N3 कहा है, तो N3 is, N2 minus N1, N2 में से अगर आप N1 को subtract करेंगे, तो इस number को मैं N3 से represent कर रहा हूँ, और यह number क्या denote करते हैं, तो थोड़ा ध्यान रखें, this represents, number of, shared electrons, N3 is number of shared electrons, means इस molecule में कितने shared electrons है, यह आपको N3 से मिलेगा, अब देखो, मान लोग किसी molecule में 2 electrons shared है, तो अगर 2 electrons shared है, means कितने bond हो जाएंगे, 1 bond, किसी molecule में 4 electrons shared है, कितने bond हो जाएंगे, 2 bonds हो जाएंगे, it means, अगर आपको number of bonds चाहिए, तो number of bond will be N3 by 2, आपको क्या करना है, पहले N1 find करना है, N2 find करना, फिर आपको N3 find करना, N3 is N2 minus N1, N3 by 2 करेंगे, तो आपको number of bond मिल जागा, जैसे यहाँ पर देखें, अगर मैं N3 find करू, N3 is N2 minus N1, N2 minus N1, 12 minus 8, 4, 24 minus 16, 8, 16 minus 8, 8, 32 minus 24, कितना हो जाएगा? 8 हो जाएगा, लेकिन अगर मैं N3 by 2 find कर लू, तो यहाँ से मुझे number of bond मिल जाएगा, तो N3 by 2 will be, क्या हो जाएगा? 4 by 2, 2, 4, 4, 4, मतलब आप देख रहे हो याज, आप H2O में directly, mathematically बदा सकते हो, कितने bonds हैं, H2O में 2 bonds होंगे, CO2 में 4 bonds होंगे, मैंने structured raw नहीं किया, फिर भी आप बदा सकते हो, NH4 plus में 4 bonds होंगे, CO3 to minus में 4 bonds हैं, I hope इतना clear है, आपको यहाँ से N3 by 2 से क्या मिलेगा, तो मैं आपे लिगे तो हो यहाँ, N3 by 2 से आपको number of bond मिलेगा, अब आपने N3 भी find कर लिया, नेक्स्ट आते हैं, point number 4, find N4, तो यह N4 क्या है, तो N4 बेसिकली है, N4 is N1 minus N3, N1 रेप्रेजेंट कर रहा है, total number of valence electron, N3 रेप्रेजेंट कर रहा है, number of shared electron, total electron में से shared electron, अगर आप निकाल लोगे, तो आपको क्या मिलेगा, number of unshared electron, clear है, तो यहां से आपको number of shared electron था N3, N1 था number of electron, तो टोटल number of electron minus shared electron, विल गिए number of unshared electron, अब number of unshared electron, आपको पते हैं, two unshared electron है, इनको one loan pair बोलते हैं, आप यहां से बोल सकते हो, number of loan pairs, यह कितना हो जाएगा, n4 by 2 आप चलिए यहाँ पर try करते हैं n4 find करने का चलिए n4 क्या होगा n4 is n1 minus n3 n1 8 है n8 minus 4 n3 n1 minus n3 तो यहाँ पर 4 आ गया 16 minus 8 8 हो गया 8 minus 8 0 हो गया 24 minus 8 कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा clear है क्या आपको अगर n4 मिल गया तो आप n4 by 2 भी बता सक्च है n4 by 2 यह तो आप क्या होगा n4 by 2 को मैं बोलने वाला हूँ number of loan pair n4 by 2 यहाँ से 4 by 2 कितना हो जाएगा 2 8 by 2 कितना हो जाएगा 4 यह 0 यहाँ पे 8 इसाब इमाजिन करो अब जिस्ट कैलकुलेशन से बता सक्ते हो कि H2O मॉलेकिल में कितने loan pair है CO2 मॉलेकिल में कितने loan pair है n4 प्रस में तो यहाँ 0 loan pair देख रहे है CO3 2 माइनस में 8 loan pair है तो अब किसी भी मॉलेकिल में number of bond बता सक्ते हो number of loan pair बता सक्ते हो इस इस कैलकुलेशन से n1, n2, n3, n4 से clear है? अब n1, n2, n3, n4 find कर लिया आपको number of bond and number of loan pair मिल गया अब आपको क्या करना है? point number 5 point number 5 है जब structure draw करना है अपको तो structure draw करते टाइम एक atom को center पर रखते है बाकि atom को surrounding में रखते है बात समझना रही है जैसे H2O में oxygen और मैंने hydrogen acid रो किया था यह पर center में oxygen है और यह surrounding में hydrogen है तो जो भी center पर atom होता है इसको बोलते है central atom surrounding में जो atom होते हैं इसको बोलते है surrounding atom तो हमारा point number 5 है fifth step होगा आप central atom identify करें मिज़ कौन सा atom central atom होगा यह आपको सोचना है तो point number 5 लेखिए step number 5 identify identify central atom अब इस central atom identify क्या से करें इसके लिए की point है आपके पास molecule में जो भी least electron negative element है क्या बोला मैंने पूरे molecule में जो भी least electron negative element है माल इस आपको CO2 दे दे इस CO2 में carbon है और oxygen है carbon और oxygen में less electron negative carbon है तो जो भी least electron negative element होता है वह ही generally central atom होता है की point याद रहेगा आप लिख लिए कि least electron negative element least electron negative element acts as least electron negative element acts as least electron negative element acts as central atom right of course hydrogen के बारे में नहीं सूचने है hydrogen जैसे यापर H2O में hydrogen less electron negative है so hydrogen को हम लोग central atom नहीं रखते है so मैं लिख ज़ता हूँ except hydrogen hydrogen को include ना करे है hydrogen always surrounding atom ही होता है hydrogen क्या होता है बली इसका electron negativity कम हो लेकिन फिर भी यह always surrounding atom ही होगा चेक तो याद रखते हैं कि least electron negative element acts as surrounding as sorry central atom hydrogen के बारे में आपको consider नहीं करना है मतलब कभी आपको एक्जांपल है रहे है इसके बाद आप structure कर सकते हैं चलिए मैं आपको example दे रहाँ पिर आपको central atom सोचना है central atom होगा तो least electron negative element होगा इसके बाद आप structure draw कर सकते हैं चलिए मैं आपको example दे रहाँ जैसे मान लिजे कि आपको एक्जम्पल है फॉर्स्ट एक्जम्पल चलो मैं CO2 का ले रहा हूँ CO2 का मुझे structure रहा करना है आप N1, N2, N3, N4 फाइंड करेंगे फाइंड कर चुके है N1 का गाल्यू कितना आया था N1 16 है N2 कितना है 24 है N2 is 24 N3 देखा जाया N3 8 है और N3 by 2 N3 by 2 बेसिकली 4 है मैंसे इसमें number of 1 4 है N4 by 2 कितना है N4 by 2 से मुझे मतलब है N4 by 2 भी यहाँ पर 4 है It means यहाँ पर 4 लोन पर है कितना data मुझे पता है और मुझे यह भी पता है कि यहाँ पर इस central atom कौन सा होगा Carbon या Oxygen तो central atom विल भी Carbon कुछ मत करें देखो इस तो अच्छरब द्रो कैसे करना है इस data से Central atom को रखे Carbon लिख दिया Surrounding में आप कहीं भी Oxygen लिख दो Oxygen लिख दिया आपके पास Four Bonds है Right Four Bonds को rearrange करना है यार नहीं Carbon से Start होगा Carbon से Oxygen 1 Bonds दे दिया Carbon से Oxygen 1 Bonds दे दिया Two Bonds Two Bonds और है Next Bonds भी इसी को दे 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 है आपको पता है Oxygen Double Bonds बनाता है तो इस Next Bonds यहां पर दे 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 है Clear मैंने कुछ नहीं किया Four Bonds distribute किया इसके बाद यह तुम्हेंने distribute कर लिया Four Loan Pair है Loan Pair को कैसे distribute करना है ध्यान राखे सबका Octate complete करना है क्या बोला है मैंने सबका Octate complete करना है जितने भी Atom है यहां पर Octate मतलब 8 Electrons अब के पास होने चाहिए Carbon के पास देखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 valence electron इसके पास अल्रड़ी है इसको अब need नहीं है Loan Pair की अब Oxygen का देखें Oxygen के पास 1, 2, 3, 4 Electron है 4 Electron और थाही है इसको 4 Electron ने दो यहार Octate complete करने के लिए इसको दे दिया अब इस Oxygen को सोचें आपके पास 2 Loan Pair और है 4 Electron है इसके पास 4 और पास है इसको तो 2 Loan Pair आप इसको दे दो यह हो गया CO2 का structure Simple है कि आपको N1, N2, N3, N4 Find करना है फिर जस्ट Loan Pair and Bond Pair Distribute करना है तो इसको आपको सब कुछ पता है Water के बारे में मैंने सब कुछ calculate किया N1 का value कितना है 8 N2 is 12 N3 by 2 is 2 N3 by 2 means इसमें 2 bonds है और N4 by 2 यह कितना है यह भी 2 है मैंने सब के पास 2 Loan Pair है अब आपके पास 2 bonds से 2 Loan Pair है Basically आपको इसी data से मतलब है क्या करेंगे कि hydrogen को आप central atom नहीं रख सकते है central atom किसको रखना पढ़ेगा oxygen को 2 hydrogen को आप surrounding atom रख दे कितने bonds है 2 1 bond oxygen hydrogen next bond oxygen hydrogen always try करें connect करें का central atom से surrounding atom को यह मत तोचना कि मेरे पास 2 bond है तो एक hydrogen और hydrogen को अटाच करतें जभी bond बनाना है bond always central से surrounding में जाएगा 2 bonds नहीं मेरे पास 2 Loan Pair है आपको बदा है hydrogen को जब डुपलेट कम्पलीट करना होता है कम्पलीट है इसका भी डुपलेट कम्पलीट है oxygen के पास अभी भी 4 electron है 4 electron होता है तो 2 Loan Pair आप E C को देदो याज समझ मैं है क्या यह हो गया H2O का structure next तो लिए अपन समझते हैं और structure draw करने का try करते है third अपन draw करने वाले COCl2 इसका draw करना है अब चाहे तो N1, N2, N3, N4 सब्सक्राइब प्रैक्रिस करें और fourth carbon tetra chloride इसका find करें इसका erase करें third, fourth, fifth ते लिए आपको draw करना है N, O, C, L का देखते है कौनी तीनों structure draw कर सकते है अब ट्राइ करें या तो वीडियो पॉस्ट करने है और अभी खुच्छे स्वाल करें देखें, COCl2 का structure draw करना है सबसे पहले आप N1 फाइंट करें यहाँ पर N1 होगा N1 is 4, 4 plus 6 10 और 14 10 and 14 कितना हो जाएगा 24 N2 is 8 into 4, 4 atom है hydrogen है नहीं, 4 into 8 कितना हो जाएगा 32 N3 कितना हो जाएगा 32 minus 24 8 N3 by 2 कितना हो जाएगा 4 अब यहाँ पर N4 क्या होगा N1 minus N3 यह हो जाएगा 24 minus 8 16 N4 by 2 कितना हो जाएगा 16 by 2, 8 हो जाएगा यहाँ इतना तो समझ में आगा है कि 4 यहाँ पर bonds होगे and 8 loan pair होगा clear है अब आप सोचे की carbon, oxygen and chlorine में यहाँ पर electron negativity सबसे कम किसका होगा तो सबसे कम electron negativity carbon का है carbon को central atom रखेंगे oxygen, chlorine and chlorine इनको अपन surrounding atom रखेंगे clear है अब क्या आपके पास 4 bonds है 4 bonds distribute करना है ध्यान रखें, always central atom को surrounding atom से connect करें one bond इसको दिया, one bond इसको दिया, one bond इसको दिया मेरे पास one bond और है किसको दे आपको पात है, chlorine single bond form करता है oxygen double bond form करता है oxygen को दे तो यार clear है आपके पास 8 loan pair भी है यह भी distribute करना है कैसे distribute करें carbon का optic तो complete हो चुगया 1 bond से 2 electron तो यह 4 bond से टास है 8 electron मिल चुके है carbon को अब आप focus करें chlorine पर chlorine को अभी तक सिर्फ 2 electron मिले है octate complete करना है कितने electron और चाहिए 6 electron और चाहिए chlorine को 6 electron means 3 loan pair तो 3 loan pair आप इसको दे दे आपके पास 8 है, 8 में से 3 इसको दे दिया 3 इसको भी देना पड़ेगा octate complete करने के लिए इसके पास 4 electron है अभी 2 loan pair इसको दे देते है 3 प्लस 3 प्लस 2 8 loan pair भी हमने distribute कर लिया तो यह है COCl2 का structure clear है CCL4 देखते है CCL4 में क्या होगा N1 4 प्लस 28 32 हो गया clear है 1 chlorine में 7 valence electron 7 into 4 28 28 प्लस 4 32 हो जाएगा N2 की अगर बात करें तो N2 will be 5 into 8 40 हो जाएगा N2 40 है अब यहां से N3 40 माइनस 32 8 N3 by 2 4 मिन्स इस molecule में 4 bonds होंगे अब बात करें से N1 माइनस N3 यहां से मुझे N4 मिल जाएगा तो N4 is 32 माइनस 8 24 और N4 by 2 यहां जाएगा 12 मिन्स इसमें 12 lone pair होंगे मिन्स 4 bonds है और 12 lone pair है अब carbon tetra chloride है carbon less electron negative atom है तो carbon को आप center पर रखेंगे 4 chlorine को surrounding atom 4 chlorine रखेंगे chlorine, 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 chlorine कितने bonds है आपके पास 4 bonds है तो 1, 2, 3, 4 4 bonds carbon का octet complete है 4 bond है 1 bond में 2 electron होते है इसका 2 octet complete है आपके पास 12 lone pair है अब chlorine का भी octet complete करना है तो क्या करेंगे अब है इस chlorine को भी 2 electron मिला है कितने lone pair देदे 3 lone pair so that इसके बास 6 electron extra मिल देगे तो 3 lone pair आप इसको देदे 3 lone pair आप S-chlorine को 3 lone pair S-chlorine को and 3 lone pair S-chlorine को देना है यह होगा carbon tetra chloride का structure clear है क्या तो लिए NOCl का structure आप खुचर ट्राई करें अगर इसमें टाले तो मैं N1 find गरूगा so N1 will be 5 nitrogen के, oxygen के 6 chlorine के 7 यह होगा 18 alright N2 कितना होजागा? 18 x 3 24 N3 कितना होगा? 24 minus 18 so 24 minus 18 कितना होगा? 6 N3 by 2 3 means इस molecule में 3 points होगे clear है? next अगर बात करेंगा N4 के बारे में बात करें तो N4 is N1 minus N3 so यह कितना होजाएगा? 18 minus 6 12 और यहां से N4 by 2 कितना होजाएगा? यह होजाएगा 6 means इस molecule में 6 lone pair है and 3 bonds है clear है क्या? अब आप यहां पर देखोगी कि central atom को हांसा होगा? आपको पते है oxygen का electron negativity approximately 3.5 होता है approximately 3.2 होता है nitrogen का 3 होता है so least electron negative element nitrogen है nitrogen, oxygen and chlorine को surrounding atom रखेंगे मेरे पास total 3 bonds है all right 3 bonds कैसे distribute करें 1, 2, next bond आपको पते है oxygen double bond बनाता है so chlorine to single bond में ही happy है so oxygen को अपन next bond रहेंगे clear है क्या? अब मेरे पास 6 lone pair है अगर आप देखेंगे orchid complete करने के बाद nitrogen 3 bond form किया है nitrogen के पास total 6 electron है 6 electron means कितने lone pair और देना पड़ेगा so one lone pair nitrogen को देना पड़ेगा clear है? oxygen के बादे में बाद करें so oxygen 4 electron है 4 electron इसको और extra देना पड़ेगा 4 electron देने का मतलब इसको 2 lone pair देना पड़ेगा right अब मेरे पास 6 में से 3 lone pair मैं use कर चुका हूँ मेरे पास 3 lone pair और है means 6 electron हो और है आप देख सकते हैं chlorine के पास just 2 electron है इसको 6 electron required है अब 3 lone pair इसको दे दे तो यह हो गया NOCL का structure I hope इतना clear होगा आपको अचलिए अगर आपने structure draw करना basic तो सीखी लिए है next segment पे आते है heading दीजे formal charge formal charge क्या होता है यह basically पर आप समझदो simple way में मान लिजे कोई atom है जिससे मान लो कि nitrogen है just simple example ले ले तो nitrogen अगर free state में है free means atomic state में है of course atom के form में यह exist नहीं कर सच्छा है लेकिन imagine करो कि अगर यह free state में होता तो nitrogen के पास कितने valence electron होगे इसके पास 5 valence electron होगे clear है तो मान लिजे कि आपने nitrogen के पास 5 valence electron तो थे free state में लेकिन nitrogen ने कोई compound form किया just imagine ज़िये और इस compound में आपने nitrogen को just खुदके 4 electron दिये कितने electron दिये आपने just इस nitrogen को आपने 4 electron assign किये है अगर just 4 imagine को just 4 electron assign किया है कैसे assign किया है, क्यों किया है वो अबन पढ़ेंगे किसे molecule में just nitrogen के just 4 electron है right, free state में कितने होते है 5 होते है तो यह ज़िए free state में जितने electron है minus अपने कितने electron molecule में इसको assign किये है इस difference को बोलते है formal charge बिल्कुल नहीं समझ मैं है, फिर से बता रहा हूँ माननेजे कि किसे molecule में किसे molecule में कोई atom है and आपने इसको 4 electron assign किये है right free state में इसके पास 5 balance electron होते है तो यह 5 minus 4 इस difference को बोलते है formal charge clear है कि आपको यह point समझ में आ रहा है कि इसके पास 5 electron होंगे अब molecule में कितने electron है इसके पास यह फिर मैंने कितने electron assign किया है यह कैसे find करना है यह आपको doubt आ रहा होगा यह अपने को सीखना है बात समझनार यह क्या यह data अगर मिल जाएगा तो जिस subtract करेंगे आपको formal charge मिलेगा चलिए formal charge का आप definition लिखे लिखे कि इस difference it is difference between it is difference between number of valence electron it is difference between number of valence electron of an atom it is difference between number of valence electron of an atom in isolated condition it is difference between number of valence electron number of valence electron of an atom valence electron of an atom in isolated condition in isolated condition and and it is difference between number of valence electron of an atom in isolated condition and number of electron and number of electron assigned to number of electrons assigned to that atom number of electron assigned to that atom in Lewis structure. in Lewis structure, I hope it is clear, I hope it is clear, I hope it is clear, formal charge is equal to number of valence electron, V minus, Lewis structure may be either shared or unshared, होंगे, मैं समझ में रिये गा, Lewis structure में अगर मैंने इसको electron assigned किया है, तो वो electron either shared हो सकता है, या फिर, वो सकता हो कि यह unshared है, तो मैं बोल सकता हो कि minus number of shared electron plus number of unshared electron, clear है? आप इसको ऐसे भी बोल सकते है, valence electron, V means number of valence electron, confused नहीं होना है, valence electron, number of valence electron minus, अगर nitrogen 3 electron अपना share कर रहा है, कितने bond बनाएगा? 3 bond, अगर nitrogen अपना 1 electron share करेगा, तो nitrogen 1 bond बनाएगा, because 1 bond में एक 2 electron nitrogen का होगा, एक electron दूसरे atom का होगा, clear है गया? जितने shared electron होंगी, उतने तो bond हो जाएगी, अब बोल सकते है, V minus, number of shared electron के place अब लिख सकते है, number of bond plus unshared electron के बारे में, देखे हो 2 unshared electron होंगी, तो इसको 1 loan pair बोलते हैं, right? अब इसको लिख सकते है, plus 2 into number of loan pair. V minus number of bond plus 2 into number of loan pair. clear है गया? अब यह formula लिख लें, अब देखे है इसके application, कैसे यह apply करना है? इस पिली मैं आपको एक simple से example ले रहा हूँ, आपको यहां से clearly समझ में आ रहाएगा हूँ, महां लिखे कि COCl2 molecule है, ठीक, और COCl2 molecule का आप structure draw कर सकते हो, अभी हमने draw किया था, और आप देख सकते है, पीछे से structure कैसे draw किया था, C double bond O, single bond chlorine, single bond chlorine, ऐसा ही structure था, carbon पे zero valence लेक्ट वान थे और season के पाँ, मैंने two lone pair दिया था, chlorine को आप देखेंगे, तो यहां पे three lone pair होगा, इस chlorine के पास भी three lone pair होगा, carbon के पास zero lone pair था, यह हमने structure draw किया है, अगर मैं आपसे पूछाँ कियार, formal charge on carbon कितना होगा, carbon के पास आपको पता है, valence electron four होते हैं, तो four minus इस structure में carbon के पास कितने electron है, अब देख सकते हैं, carbon कि खुद की electron, एक तो यह है, एक तो यह है, खुद के electron यह है, और यह है, ठिक, octete वाला नहीं, octete में थो आपको यह क्लोरिन का electron है, इस chlorine का electron, इस oxygen का electron, इस oxygen का electron, जब octet count करना है, जब तो मैं इन सब को carbon में count करूँगा, लेकिन इस bond में carbon का, खुद का one electron है, one electron chlorine का है, अपि यह count करें कि carbon का खुद का electron कितना है तो 1, 2, 3, 4 तो 4-4 कितना हो जाएगा 0 मिल्स कारवन पर कोई charge नहीं होगा similarly अगर मैं आप से पूछ हूँ कि formal charge on oxygen कितना होगा oxygen के पास valence electron 6 होचे है 6- इस structure में oxygen के पास 1, 2, 3, 4, 5, 6 6-6 कितना है 0 formal charge है मैं इसको chlorine number 1 बोल देता हूँ इसको chlorine number 2 बोल देता हूँ आपको simple रहेगा formal charge on chlorine number 1 कितना होगा chlorine के पास 7 valence electron 7 minus 6 इसके पास unshared minus 6 plus 1 shared 6 plus 1 कितना है 7 minus 7 यहाँ भी 0 means chlorine पे भी कोई charge develop नहीं होगा similarly यहाँ मैं बोलू formal charge on chlorine number 2 7 valence electron minus 6 plus 1 कुझके 7 electron है 7 minus 7 0 it means इस structure में अब देख सकते हैं COCl2 में carbon oxygen chlorine किसी के पास कोई भी charge नहीं होगा यह सब neutral होगे clear है से अबन कुछ next कुछ और molecule लेते हैं 3 example number 1 example number 2 a no 3 minus तो यह पर एक काम करें पहले a no 3 minus का पहले तो structure draw करें फिर मैं formal charge calculate कर रहा हूँ तो यह आप structure draw करें एक कर दो यह आप एक कर दो गप घए यहां पर देखें सबसे पहले मैं तो n1 calculate करूंगा यार यहां पर n1 हो जाएगा 5 प्लस 6 प्लस 18 प्लस 1 कितना हो गया 24 n2 हो जाएगा 32 8 इंटु 4 32 हो जाएगा n3 विल बी 32 माइनस 24 कितना हो जाएगा n2 माइनस यह 8 हो जाएगा यहां से n3 by 2 4 means इसमें 4 bonds होंगे n4 की बात करें तो n1 माइनस n3 24 माइनस 8 यह 16 होगा और यहां से n4 by 2 16 by 2 कितना हो जाएगा 8 होगा means 8 लोन पेर होगा सबसे पहले तो पान ट्राइ करते हैं n3 माइनस का structure रोगा करने का अब जब भी आपको n3 माइनस का structure रोगा करना है least electron negative element को आप central atom मानेंगे तो आप यहां पर nitrogen लिख दे 3 oxygen 1 2 3 oxygen लिख दे अब चार्ज को भाव नहीं दे just as a nitrogen 3 oxygen लिखते हैं तो इसके बाद आपको क्या सोचना है 3 bonds है आपके बाग 1 2 3 clear है 4th bond किसको दें confusion हो सक्टा है कि आप तीनों ही same bond देख रहे हैं किसको दें तो याद आप किसी को भी दे सकते हैं राइट आप चाहो तो इसको भी दे सकते हो मैं यहाँ आप लिखता हूँ nitrogen double bond oxygen single bond oxygen single bond oxygen तीनों ही possible है right तीनों structure में difference है तिर्फ यह जो double bond है इस bond का difference है इसका location just different है clear है अब होगा क्या है कि चलो मैंने यह तो कोई भी है इसी structure को लेलता हूँ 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 4.3 मेरे पास 8 loan pair है 8 loan pair में आप देखेंगे nitrogen के पास octet देखें आप minus को फिर से बोलों आभी minus को ignore करें आप देखें कि nitrogen का octet complete है या नहीं है तो nitrogen के पास 2 plus 2 plus 4 8 valence electron means 8 electron means octet complete है octet complete इसको 3 देना पड़ेगा और इसको भी 3 देना पड़ेगा clear है क्या अब क्यास 8 loan pair है 3 plus 3 plus 2 8 loan pair आप दिस्ट्रिब्यूट कर लिया वैसे हैं आप यहाँ पर सोचेंगे तू लोन पिर इसको देना और 3 loan pair इसको 3 loan pair इसको अब यहाँ पर देखते हैं तो 3 loan pair इसको देता है 2 loan pair इसको देना है और 3 loan pair इसको देना है तो dieses challenging same structure है यह तो होगया structure अब मुझे क्या करना है formal charge calculate करना है ठीक dis бой मैं इस structure में formal charge calculate करो हूं nitrogen, मैं इसको अक्सेजन नमबर 1, इसको अक्सेजन नमबर 2 और इसको अक्सेजन नमबर 3 बोल रहा हूं, clear हाँ, मैं क्या करूँगा, formal charge on nitrogen calculate करूँगा, nitrogen के पास valence इलेकर और कितने होता है, 5 होता है, इस structure में आपने nitrogen को कितने electron दिया है तो यहाँ पर 1, 2, 3, 4 4 electron दिया है तो 5-4 जिन्स कितना उजाएगा? प्लस 1 जिन्स यहाँ पर nitrogen पर प्लस 1 charge है तो यहाँ अपने formal charge on oxygen number 1 count करते है oxygen के पास 6 valence electron minus आप देखेंगे इस structure में मैंने oxygen को कितने electron assign किये है तो 1, 2, 3, 4 4 तो यह unshared होगे और यहाँ पर 2 electron oxygen के shared होगे तो 4 प्लस 2 6 6-6 कितना हो जाएगा? 0 राइट? Similarly, formal charge on oxygen number 2 यह देखा जाए oxygen number 2 में आप देखेंगे oxygen number 2 के पास valence electron तो 6 होगा 6 minus अब oxygen number 2 के पास total electron कितने है इस structure में 6 unshared, 1 shared 6-7 कितना हो जाएगा? minus 1 तो इस पर minus 1 charge है Similarly, अगर आप formal charge on oxygen number 3 देखेंगे तो यह कितना हो जाएगा? oxygen number 3 में means oxygen के पास 6 valence electron 6 minus तो परसे 2 plus 2 plus 2 plus 1 electron इसका तो 7 कितना हो जाएगा? minus 1 हो जाएगा clear है क्या? इसका मतलब है कि अगर आपको यह structure लिखना है तो आप कैसे लिखने वाले है? आपको लिखना है यह nitrogen double bond oxygen, single bond oxygen, single bond oxygen और nitrogen पे plus 1 charge है oxygen पे minus 1 charge है इस oxygen पे minus 1 charge है clear है क्या? यह NO3 minus का structure हो गया और आपको लिखा जाएगा? इधर 2, इधर 3 होते इधर 3 होता clear है? आपको आज एक चीज पता होगा कि कहीं भी A single bond B हो A पे plus B पे minus 1 तो आप इसको replace कर सकते हैं परहे किससे? A coordinate bond B से replace कर सकते हैं क्या? इसका मतलब है जैसे यहापे N plus 1 O minus 1 है आपको इसको coordinate bond से replace करते हैं यहाँ पे N plus 1 O minus 1 है इसको coordinate bond से replace करते हैं किसी को भी एक को आप coordinate bond से replace कर सकते हैं मैंने सब्सका है तो इसका structure आइसे लिख सकते हैं N double bond O इसको मैं coordinate bond O लिख जूँँगा single bond O minus बाकि 3 loan pair यहाँ पे 2 loan pair यहाँ पे और 3 loan pair यहाँ पे रहेगा तो यह हो गया N O 3 minus का structure प्लियर रहेगा तो हमने क्या दिखा कहीं भी A plus single bond B minus आया तो इस single bond O plus minus को हटाके आप coordinate bond डाल सकते हो प्लियर रहेगा और यह जो आपको N O 3 minus के 3 structure मिले हैं ठीक इसमें आप देखेंगे कि फिर फिर जो double bond इसका position change हो रहा है पाकी atoms अब वही पे है nitrogen यही पे है oxygen यही पे है oxygen यही पे है this bond का position change हो रहा है ऐसे structure को बोलते है resonating structure क्या बोलते है resonating structure और इस फेनोमेना को बोलते है resonance resonance क्या होता है कि phenomena यह पे double bond का delocalization हो रहा है delocalization मिलिज जश्ट कभी इस nitrogen oxygen पे है किसी इस nitrogen oxygen पे है कि कभी इस nitrogen oxygen पे है right just bond का position change हो atom का position same रहा है तो इन सारे structure को बोलते है resonating structure clear है गया I hope अपको इसमें किसी उडाउट नहीं होगा अगर मैं सब का ही structure द्रॉप करूँ ठीक नो तो इसमें क्या होने वाला है N double bond हो गर मैं इसको drop करूँ और मैं formal साथ इसपे कितना है minus 1 इसपे minus 1 इसपे plus 1 इसमें देखा जाए पिसमें minus 1 इसपे minus 1 इसपे plus 1 है right और यहां पर देखा जाए इसपे माइनस वन इसपे माइनस वन इसपे प्लस वन है I hope इसमें किसी उड़ आउट ही होगा अब चाहें एक और इसके आईएगा प्रोसेस विसे हम यह बाद में और गेनिक के में पढ़ें लेकिन आप सहो तो एसे भी लिख सकते हो यह सारे रेजोनेटिंग स्वाच्टर हैं आप इनका हाइब्रीड भी ट्रॉक कर सकते हो हाइब्रीड कैसे ट्रॉक करते हैं लेकि इन तीनों का मैं हाइब्रीड ट्रॉक काता हूं ठीक नो आप हाइब्रीड कैसे ट्रॉक करते हैं नाइट्रोजन लिख लें ऑक्सीजन लिख लें ऑक्सीजन लिख लें ऑक्सीजन लिख लें ठीक 3 by, sorry, 1 plus 2 plus 1, 4 bonds है nitrogen oxygen में, 4 bonds divided by number of structure, 4 by 3, कितने हो गया, 1.33 bond हो गया, means इस nitrogen oxygen में exactly 1.33 bond है, 1.33 कैसे लिखेंगे, 1 bond हो है, 0.33 bond को आपन ऐसे dot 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 से लिखेंगे है, clear है, तिर यहापे देखें, nitrogen oxygen में, यहापे N single bond हो, 1 bond है, यहाभी 1 bond है, यहापे 2 bond है, total number of bonds, 4 हो गया, divided by 3, 4 by 3 कितना हो गया, इवरे जिनका, 1.33, आप यहाँ भी 1 bond, 0.33 के लिखेंगे है, nitrogen double bond oxygen, 2 bonds, 1 bond and 1 bond, total 2 plus 1 plus 1, 4 bonds है, divided by number of structure, 4 by 3, फिर से 1.33, 1.33, यह तो हो किया bond होने देरिया, चार्ज की बारे में बात करें, nitrogen पर plus 1, plus 1, plus 1, तीनों में plus 1 है, average लेंगे, तो 3 by 3 structure, इस्टे plus 1 चार्ज जाएगा. इस oxygen पर देखा जाए, चार्ज, यहाँ पर minus 1 है, यहाँ पर 0, यहाँ पर minus 1, तो चार्ज कितना हो जाएगा, minus 1 plus 0, minus 1, minus 2 by number of structure, 3, इस पर चार्ज हो जाएगा, minus 2 by 3, इस oxygen पर minus 1, minus 1, 0, total negative charge is minus 2, divided by number of structure, minus 2 by 3, इस oxygen पर फिर से, 0 charge, minus 1, minus 1, total charge minus 2 है, तो यहाँ भी, minus 2 by 3, मैंने यह क्या किया, इन तीनों का hybrid, ड्रॉ कर लिया, तो इसको बोलते हैं, resonance hybrid, तो जब आपको क्या करनें, next, यहाँ hybrid draw करने, next आपको O3 का structure draw करना है, third structure O3 का, Ozone का structure draw करना है, प्राइ्ड़ करे खेक्हाँ, जे में एक्षिते हैं, आपको Not bye, झाल O3 and 4 आपको draw करना है NCO-10 इन दोनों का structure देखते हैं सबसे पहले मैं O3 का structure द्रॉग करता हूँ Ozone का structure कैसा होगा अब सबसे पहले N1 find करेंगे N1 will be 6 into 3, 18 N2 will be 8 into 3, 24 N3 कितना हो जाएगा? 24 minus 18 6 हो जाएगा यहां से N3 by 2 3 हो जाएगा, मिनसे इसमे 3 points होगा इतना हो जाएगा N4 कितना होगा? N1 minus N3 18 minus 6 12, तो यहां से N4 by 2 6 हो जाएगा, मिनसे इसमे 6 लोन पे आ रहा है अब समझने वाली बात यह है कि यहां पे 3-0 oxygen है 3-0 same atom है अब किसी एक oxygen को central atom ले ले और 2 oxygen को surrounding atom ले ले समझने वाली बात अब को क्या करना है? 3 bonds है 3 bonds हमेशा ट्राई करें bonds central atom से surrounding atom में ड्रॉक करना होता है surrounding surrounding को attach नहीं करना होता है central से surrounding 1 1 clear है? 1 bond मेरे पास और है तो आप चाहें तो 1 bond इसको भी दे सकते है यह अब से इसको भी दे सकते थे तो चलो मैं यह भी ट्रॉक कर लेता हूँ याड means 4 single bond O double bond O clear है? अब मेरे पास loan pair 6 है इस oxygen के पास देखेंगे 3 bonds बना कर रखाया it means इसके पास 6 electron है तो 1 loan pair आप इसको ले दे इसको कितने loan pair देने वाले आप? 2 loan pairs इस oxygen को आप 3 loan pair देंगे similarly अगर आप चाहिए तो यहाँ भी ड्रॉक कर सकते है यहाँ पे 1 bond है 2 electron means 3 loan pair इसको इस oxygen को 1 loan pair और इसको 2 loan pair देना आपको clear है? अब अब अजर मैं बात करूँ कि loan pair देरिया मैंने bond हो गया formal charge calculate करना है चलिए मैं इस atom को 1 बोल रहा हूँ इसको 2 बोल रहा हूँ और इसको 3 बोल रहा हूँ clear है? अगर मैं calculate करूँ formal charge on oxygen number 1 कितना होगा? Oxygen के पास 6 valence electron 6 minus इस structure में कितनी electron है? तो 4 plus sorry 2 is कि और 4 यह मिल 6 minus 6 0 है similarly formal charge on oxygen number 2 6 valence electron इस structure में कितनी दिया है? 2, 3, 4, 5 6 minus 5 plus 1 formal charge on oxygen number 3 यह कितना हो जाएगा? 6 plus 1, 7 minus 1 between अगर मैं लिखना चाहूँ तो मैं लिखना चाहूँ O double bond O O यहाँ पे minus 1 यहाँ पे plus 1 clear है क्या? और इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो यह कैसे लिखूँगा यार? O minus single bond O plus double bond O clear है जो ही option यहाँ पे यह option यहाँ पे आ रहा है फिर आप loan पे दे सकते हैं ऐसे लिखोगे आप लेकिन आपको पता है A plus और B minus है O plus और O minus है तो यहाँ पे आप इसको replace कर सकते हैं किससे coordinate bond से मैं इस अपता हो तो इसको ऐसे लिख सकते हैं O double bond O और यहाँ से coordinate bond O यह हो जाएगा Ozone का structure यहाँ पे two loan pairs यहाँ पे one loan pair यहाँ पे three loan pairs एक वह है और अगर आप इसका hybrid draw करेंगे इसका hybrid draw करेता हो यहाँ पे hybrid कैसा होगा O यहाँ पे दो bond है यहाँ पे one bond है क्या करेंगे आप 2 plus 1 3 3 by 2 structure यहाँ पे double bond total number of 1 3 है 3 by 2 means फिर से कितना हो जाएगा 1.5 charge के बारे में बात कर ले 0 minus 1 total charge minus 1 by 2 यह minus 1 by 2 इस oxygen पे plus 1 plus 1 means इस पे plus 1 charge जाएगा इस पे minus 1 by 2 रहेगा clear है क्या next लिए अप N Cu minus का structure draw करें यह कुछे try करें आप अगर मैं N Cu minus के बारे में बात करूँ सक्से पहले मैं N 1 find करूँगा so N 1 will be 5 plus 4 9 9 plus 6 15 plus 1 16 हो जाएगा 15 लेकर 1 minus है 16 N 2 will be 8 into 3 24 N 3 will be N 2 minus N 1 8 24 minus 16 8 हो जाएगा यहां से N 3 by 2 8 by 2 4 हो जाएगा N 4 N 1 minus N 3 16 minus 8 8 हो जाएगा और N 4 by 2 8 by 2 कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा and 4 loan पहा रहा इतना clear है अब क्या जर्म है आपको central atom तो nitrogen carbon oxygen में carbon ही होगा carbon least electron negative element है carbon लिख दो oxygen लिख दो nitrogen लिख दो आपके पास 4 points है क्या पर हो गया आप तो 4 points means 1 2 3 4 यह दे सकते हो यह second option आपको यह भी पता है nitrogen triple points form कर सकता है यह पता है आपको यह सब ऐसे भी लिख सकते थे carbon, oxygen, nitrogen right दूसरा carbon nitrogen nitrogen 3 points form कर सकता है अब तीसरा भी nitrogen को ही दे सकते थे clear है गया तो यह यह दो structure possible है थोड़ा दोनों different दिख रहा है अब देखें दोनों में से कौन सा more stable है इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा चलिए मैं यह पर loan pair assign कर देता हूँ मिर पास 4 loan pair है तो यहाँ पे calculate complete 2 loan pair इसको देंगी 2 loan pair इसको देंगी यहाँ पे 6 कि लेका on 1 loan pair इसको 3 loan pair इसको देखें दोनों में से कौन का structure correct है अब क्या करें formal charge calculate करें formal charge on nitrogen इसमें कितना हो देगा 5 valence electron minus 2 plus 2 plus 2 5 minus 6 minus 1 इसके पास carbon के पास 4 valence electron यहाँ भी 4 electron है इसके पास 4 minus 4 sorry यहाँ पे minus बहुत है चलो यहाँ पे लिखता हूँ इस structure में कितना है 5 nitrogen के 5 nitrogen के 5 nitrogen के पास valence electron इस structure में भी nitrogen के मैंने 2 plus 3 5 दिया तो 5 minus 5 0 है फिर इस structure में formal charge on carbon की बारे में बात करूँ 4 valence electron इस structure में भी 4 दिया तो 4 minus 4 0 है इस structure में 4 minus 4 0 है आराइट अब यहाँ पे बात करें formal charge on oxygen 6 valence electron 6 valence electron यहाँ भी मैंने 2 plus 2 plus 2 6 दिया 6 minus 6 0 यहाँ पे देखेंगे 6 minus 2 plus 2 plus 2 plus 1 7 electron दिया 6 minus 7 minus 1 इस structure में nitrogen पर minus 1 formal charge है इस structure में oxygen पर minus 1 formal charge है अब दोनों में से कौन सा structure more stable है यह कैसे decide करेंगे इसलिए अब अपने को देखना है तो आप एक सी रेख सकते हैं कि यह जो दोनों structure है इसमें सिर्फ bond का ही position different है बाकी atom का position same है इसलिए इनको अपने resonating structure बोलेंगे तो अपने next topic है selection of most stable resonating structure reading this here selection of most stable resonating structure इसके लिए key point आपके लिए बस एक 30 है key point यह है कि हमेशा याद रखी charge is bad for stability यह लाइन याद रखाप charge कहीं भी होगा इससे stability decrease होता है यह लाइन बस याद रखो सब कुछ आप कर सकते हो क्या बहुले मैंने charge is bad for stability charge कहीं भी होगा system unstable होता है यह आप याद रखें अब तो आपके यह याद है अब मान लिए कि आपके पास दो structure है A और B A में formal charge है B में नहीं है कोई जादा stable होगा जिसके पास formal charge नहीं है because charge is bad for stability either negative or positive कोई भी charge bad for stability होता है rule number one ही है कि एक में एक resonating structure में charge है एक में नहीं है तो जिसमें charge नहीं है वह ज्यादा stable होगा rule number two है दोनों में ही formal charge है लेकिन एक में मानलो plus 1 है एक में plus 2 है तो जिसमें ज्यादा charge होगा ज्यादा unstable होगा means जिस structure में less formal charge है वो ज्यादा stable होगा clear है या? तो पहले rule number 1 लिखे structure with no formal charge structure with no formal charge is preferred structure with no formal charge is preferred point number 2 point number 2 लिखे कि if there is formal charge if there is formal charge if there is formal charge then structure with less formal charge is preferred then structure with less formal charge is preferred यह होगा जिसमें less formal charge है उसको prefer करेंगे point number 3 अगर formal charge same होगा जिसमें यहां पर देखें minus 1 है यहां भी minus 1 है अब इनमें stability कैसे compare करेंगे तो इसके रूल है negative charge more electron negative पे stable होगा positive charge less electron negative पे stable होगा यह रूल नुमर सी आदा कि रूल नुमर सी क्या है ते लिख लीजिए if formal charge is same if formal charge is same if formal charge is same then then negative charge on more electron negative atom if formal charge is same then negative charge on more electron negative atom and positive charge on less electron negative atom is stable clear है और आपको सबसे पहले step wise आना है तो rule number one इन दोनों में इसमें charge has और दोनों पे equal है और दोनों में negative है तो negative है तो negative and more electron negative is more stable O and N में O more electron negative है इसलिए ये वाला structure more stable होगा clear है गया तो आप ये तीनों रूल याद रखें कौंसा resonating structure more stable होगा तो ये तीनों रूल से हम दो decide करने वाला है clear है तो आपके लिए home work है आपको मैं पच्छे molecule दे रहा हूँ 4th वाले 5th molecule है PO3 2- 6th molecule है carbon monoxide 7th molecule है SO4 2- 8th molecule है PO4 3- इनके आप structure दो करें formal charge भी calculate करें ठीक ये अपके लिए home work है 5, 6, 7, 8 रहे इसलिए आपके लिए इतना ही thank you so much अपके लिए